Hello friends, this is me Gargi and you watching your favourite JBT entertainment news channel. Tarak Mehta का उल्टा चश्मा हर किसी परिवार का फेवरेट सीरियल है। हर कोई इस सीरियल को सबके साथ बैठकर देखना पसंद करता है। पर बीते दिन इस शो से जुड़ी एक ऐसी खबर सामने आई है जिससे सब हैरान होते दिखे हैं। दरअसल तारक मेहता की एक एक्ट्रेस जेनिफर मिस्त्री या कहें रोशन भाभी का किरदार प्ले करने वाले फेमस एक्ट्रेस ने शो के निर्माता पर यौन शोषण का आरोप लगाया है। न सिर्फ आरोप बल्कि पुलिस स्टेशन में Sexual Harassment का केस भी दर्ज कराया है। इससे पहले जेनिफर ने अपने Instagram अकाउंट पर इस मामले को लेकर एक वीडियो पोस्ट किया था, जिसमें एक्ट्रेस ने कहा कि उनके द्वारा लगाए गए आरोपों को झूठा बताने वालों को करारा जवाब दूंगी। एक्ट्रेस ने कहा है कि मेरी चुप्पी को कमजोरी मत समझना, मैं चुप थी क्योंकि सलीका है मुझ में, खुदा गवाह है कि सच क्या है, याद रख उसके घर में कोई फर्क नहीं है तुझ में और मुझ में। इसके बाद इन्होंने कैप्शन में लिखा, सच जल्दी ही सामने होगा, न्याय मिलेगा। इसके बाद से ही सोशल मीडिया पर इस एक्ट्रेस को काफी समर्थन मिल रहे हैं। तो वहीं इसी शो के एक शख्स ने एक्ट्रेस को ना सिर्फ गलत करार दिया बल्कि इनके इस स्टेप को एक पब्लिक स्टंट बताया। रिपोर्ट्स की माने तो प्रोजेक्ट हेड सोहेल रमानी नाम के शख्स ने एक इंटरव्यू में कहा है कि प्रोडक्शन हाउस ने जेनिफर का कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया था तीन महीने पहले ही और अब उन्हें कहीं काम नहीं मिल रहा, इसीलिए वो ऐसा कह रही हैं। वैसे जेनिफर ने कई संगीन आरोप भी लगाए हैं। वैसे शो के प्रोजेक्ट हेड सोहेल रमानी और एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर जतिन बजाज के खिलाफ भी उन्होंने शिकायत दर्ज कराई है। इससे पहले असीत के खिलाफ जेनिफर ने बताया कि वो फ्लर्ट करता था, सिंगापुर में रूम में विस्की पीने के लिए भी बुलाया और एक बार किस करने की बात भी कही, जिसके बाद एक्ट्रेस काफी डर गई थी। वैसे रिपोर्ट की माने या बीते दिन की कुछ खबरों पर अगर ध्यान दे तो Asit Modi पर न सिर्फ Sexual Harassment की बल्कि कई कास्ट के जो शो छोड़कर जा चुके हैं उनके पैसे भी ना देने के आरोप है। इनके इस मसले पर शैलेश लोढ़ा का नाम सबसे पहले आता है, जिन्होंने इसके लिए एफआईआर भी दर्ज कराया था। तब असीत ने इस इल्जाम को भी खारिज करा दिया था, ये कहते हुए कि कुछ फॉर्मेलिटीज पूरा करने के लिए उन्हें बुलाया जा रहा है ताकि वो साइन करे और अपनी सैलरी ले जाए। इसके बाद शो में तारक की वाइफ का रोल प्ले करने वाली अंजलि उर्फ नेहा ने भी सैलरी को लेकर ही आरोप लगाए थे, जिसमें असीत ने बोला था कि नेहा से कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं पर नहीं हो पा रहा है। तो अब असीत इस केस में क्या जस्टिफिकेशन देंगे, ये देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल शो के दूसरे कास्ट ने इस पर अब तक अपनी कोई प्रतिक्रिया नहीं रखी है। क्या कोई शो से इनके साथ खड़ा होगा या जेनिफर को अकेले ही लड़नी होगी अपनी ये जंग, ये तो वक्त ही बताएगा। Well, that's it for now. For more updated entertainment news, please log in our website www.thejbt.com.